अब जो था उसको तो बचाना चीए था जी वो भी ज्यादा एग्रेशन नहीं था ना कबता चको को और किसी के मार देता वो अगर मैं होता तो मैं उस लड़की को मरने नहीं देता अब इस जो सोचाले है ये मैं मेरा कहने का मतलब है वो लड़का बहुत नशे में था वो दिली शहर के रोहिनी इलाके की बात है ये, रोहिनी इलाके में शाहबाद डेरी के ए ब्लॉक में जहां पर मुर्गा मार्किट पढ़ता है, कर रात को एक हाथसा हुआ, बहुत बहरे मीं से एक लड़की की हत्या कर दी गई थी, 16 साल की थी वो ना बालिक थी, यहीं पर हत्या और फिर पत्थर लेकर आकर उसके सर पर मारता है, यह सारा कुछ यहीं पर हुआ, इसी जगह पर लड़की पड़ी हुई थी, उल्टी तरफ पड़ी हुई थी, और नीचे उसको उसने लाथ मारके ऐसे यहां पर नाली में घुसा दिया था, हम यहां के आसपास लोगों से बातचीत करेंगे और यह जाने की कोशिश करेंगे कि क्या उन्होंने कुछ देखा, कुछ सुना कल रात, एक्जाटली हुआ क्या यहां पर, क्या थी साक्षी की हालत और साहिल जिसने यह किया उसके साथ हुआ क्या था, वो यहीं के रहने वाले है, क्या वो पहले लोगों उन्हों पहले देखा था, यहां पर, हम सब जाने की कोशिश करेंगे, चलिए, हम उसी जगा आकर पहुचे है, जहां पर कल रात को जो हाथसा हुआ, वहीं पर एक गली है, वहीं पर आये थे, इसी घर के सामने हुआ था, तो आप यहां पर रहते हुआ इसी इलाके में रहत जाने हुआ यहां अपका नाम? चांदनी, अचा तो आपने बता था कि कल आप ड्यूटी से वापस आ रहे थे, आपने कुछ देखा, सुना? देखा मैं नम जा मडर हो चुका था, जब देखा, उसी कितने बजे हुआ? नो बजे के बाद ही था, नो बजे के बाद सारे नो बजे के आस पास था ही, क्या देखा आपने? यहां लेटी हुए, लड़की यहां लेटी हुए थी, सारे लोग कठे हुए थे, मडर हो गया, मडर हो गया, उतने कुछ देर बाद पुलिस आ गए थे, और यह जब आप घर वापस आ रहे थे तब आपने देखा, कब देखा अपने? यहां लेटी हो गया, मतलब आप कहीं से आ रहे थे? यहां लड़की का अचा तो आप घर पे थे और फिर भागम दोड़ी हो गया, तब आप बहार निकले, उससे पहले आपने कुछ नहीं सुना? यहां पर रहते हो, आप एक दूसरे को सब कुछ जान तो आप यहा पर रहते होंगे, तो किसी ने कुछ देखा, बोला? यही कहते है, मैडम कोई निकी मर्डर होने के बाद ही देखा है, पता नहीं किसने देखा, किसने नहीं है तो. और आप कह रहे थे कि यहां पर ऐसा होता रहता है, कुछ और हुआ है यहां पर इस इलाके में? अभी तो फ साक्षी के साथ हुआ, साक्षी को अपने पहले देखा था, यहां पर आती जाती रहती थी? कहां पर? किसी का घर था, क्यों यहां? घर नहीं आती थी, घर नहीं आती थी, बस ऐसे ही रोंड मारती रहती थी? क्यों यहां पर आती रहती थी, लड़की तो? कितने दिन पहले की बात है? क्यों यहां पर आती रहती थी? क्यों यहां पर आती थी? क्यों यहां पर आती थी? क्यों यहां पर आती थी? क्यों यहां परागी है? और जब आप घर गये तब आपने परिवार से पूछा कि किसी ने कुछ देखा, कुछ सुना? क्या हुए थी थी थी? आपने कभी उस लड़की को या उस लड़के को आसपास यहां पेस अलागे में देखा था नहीं जी नहीं क्योंकि मैं सुबह दस बजे करीब चला जाता हूं रात में दस बजे आता हूं तो ऐसा कुछ पता नहीं है विडियो में जो लोग थे क्या आप उनको पहचानते हो न क्यों वह भी ज्यादा एक्रेशन नहीं था ना कापता चको को और किसी के मार देता हूं लोग बाग डर के मारे इस वज़े से ना गया उसके आगे लोगों का डर भी तो समझो आप यहां के रहने वाले हो हाई येस मैम आपका नाम क्रीश क्रीश नाम है क्रीश और आप बं हमें तो अभी दिन में पता चला तीन चार बजे की करीब कर रात कोई पता चल गया था तो मैंने टीवी पर नहीं देखी होगी तो उस पर पता चला मुझे के लड़की को मतला वीडियो देखी थी मैंने कि वह पटी से मार रहा है पहले चाकू से वार किया फिर उसको बहु फिर उसके बाद बड़ी पटी से मारा फिर उसके बाद मैं देखा भी उसमें वीडियो में मैं देख रहा हूं कि लोग आ रहे हैं जा रहे हैं कि सब देख रहे हैं कोई कुछ नहीं बोल रहा था कोई कि किसी ने उसको बचा है बचा है आप होते कल यहां पर जब यह हो रह उस लड़की को मरने नहीं देता उसने यहीं से उठा कर मारा है मैं मैं देख रहा हूं मैं ऐसी ऐसी पटिया थी हाँ तो इसी पटिया से उठा करें वह मार रहा था वह साब ले गई देली पुलिश्वारी ले गई अपने देखा क्या हुआ अच्छा और आप क्या डिसकस करें थे पहले मेरे आने से पहले आप कुछ बोल रहे थे अपने दोस्ते तो अब तो मैं मैं तो बिलकुल भी ना बरोसी नहीं रहा कि लड़का था मुशलमान और हिंदूती लड़की ठीक है इतने केस हो रहे ना मुस थोड़ी सी दूर तक यह वहां से देखके नियाय कितने टाइम पर हुआ है भाई एक लड़की और मारी थी दिली में जो वारदाद हुए जिसके टुकड़े टुकड़े कर दिये थे वो मुसलमान लड़के नहीं किया था और लड़की जो थी वो भी हिंदू ही थी हम यह नह लड़की को जो मारा इतनी बुरी तरीके से उसके हत्या जो कर दिये अब इसके खिलाब मैं कुछ नहीं होना प्लीस कुछ नहीं करते हैं मैं जो नेता लोग है वो कुछ रुपए में विकती हैं पुलीसे साड़ेन सोडियों को तो है कोई भी नसेड़ी कुछ भी दिख जा और सेहाने हैं पोलीस वाले जो चोरो केते हैं कि का अधे पैसे तेरे आधे मेरे आपको यह सब कैसे पटा आपने देखा है अपनी आख्यों से सहना है इंपूच समय है ऐसे में कुछ कहा था इससे पहले की सौसों में बिग जाते हैं उसका क्या मतलब है आपका यहां पर ना मैम किसी को भी पकड़ के ले जाएंगे ठीक है उसके जैम में जितने भी रुपे रहे ना उसे वो दे देंगे ना वो छोड़ देंगे बिल्कुल आसानी से कोई भी हो कोई हो जूचाले है इसके अंदर इतने इंजेक्शन मिलेंगे लगाते हैं यह फोल१ लड़का में पहले कभी देखा था आपने उनको तो लड़की को नहीं किल थे विविद्वान चौन्हार्श करने की कुछिश करें कि सफ इस उन उस्सार चल करते यहां आप केरें कि मुसलिमान से आपका पूरा बिल्कुल फर शोड़ा मैं है जितने भी केस सुन रहा हूं यह हो रहा है तो आप कहने की कुशिश करें कि सिर्फ मुसल्मानी गलत करते हैं मुसल्मान भी और हिंदू भी है थोड़े बहुत मुसल्मान तो बिल्कुल ही है जो कुछ है ज्यादा कुछ सुनने में आ रहा है वही कुछ कर रहे हैं और उनके खिलाब कोई कारवाई की नहीं आपको क्यों लगता है उनी का स्याधा सुनाइद दे रहे हैं लेकिन जो गलत करता है जब तक उसके खिलाब कोई कारवाई नहीं करी जाएगी तो मैं सबक कैसे मिलेगा मैं कहते हूं हिंदु मुसल्मान आप छोड़िये इंसानियत से भरोसा उच चुका है क्या आपने वीडियो देखा लोग खड़े थे देख रहे थे चल के जा रहे थे किसी ने कुछ नहीं किया ना पुलीस को फोन किया ना आसपास किसी को बुलाया लड़की की बॉड़ी सब्सक chili का है दो ठुम dues है डूटका को यहां रहा को यहां राता है जो लड़ात कर रहा आपता को पार्ति, जो भारदानेवाल हों प 패 RAW देकने बुड़ाने तो इसका कीकू रहा हुए बहुत पार में हाँ क्यों पर सब्लस को बचाने रहां वाला तो बाकि हम तो काम पेश आपको कैसा पता कि वो बचाने आया था ये वीडियो में दिखा रहा है शाओ आप उस लड़के सामने सिसी टीवी देख सकते हो कि बंदा बचा रहा क्या करता है वह बचा कि वहां से भगा जब उसके बंदे के बात्ते नहीं चड़ा नहीं पाया जब वह भगा गला पर उस बंदे को भी लेकर चले गए था ने पुलिस वाले उसको मार रहे खाली यह बा यह नहीं है जाप वह बनाम तरफिया वहाल रह पर इसको यहां को मारने वाला बंदा अपर जो बंदा बचा रहता पो पर प्राहिए को तो आप ने खा कि आप ड्यूटी पर थे आपको कब पता चला आपका वापस वापस अपने देखा उसको मारते हुए कब उठा कर लेके गए पुलीस वाले हुश जी अब यह तो नहीं पता बता है दोस्त लोग बतार देखा कि इसको बंदे को भी लेके चले गए कौन है यह दोस्त लोग काम पर रही है मेरा दोस्ते का एक बिर्जेश नाम का उसका घर यह रहा यहीं खार यहीं पर हुआ था एक घर छोड़ कर और यह बता रहे है कि ब्रिजेश का यह घर था बच सब ड्यूटी पर थे तो उन्होंने देखा नहीं बाकी लोगों से फिर उ आगे बढ़कर बचाने नहीं आए इसलिए अब भी वो आगे बढ़कर बात नहीं कर रहे हम घर घर गए है जैसे जहां पर हाथा हुआ वहीं पर एक घर है हमने वहां पर भी खट-खट आया बट कोई भी बात करने को त्यार ने है सब का यहीं कहना है कि हम खाना बना रहे थे हम ड्यूटी पर थे टीवी और फैन ओन था तो हमने तो कुछ नहीं सुना फिर जब पुलीस आई तब हमें पता लगा पता तो होगा शायद से बट कोई बात करने के लिए तेयार ने है बट हमारा फर्स बनता है कि हम आपके साथ यह सारा कुछ शेर करें तो इसलिए हम यहां पर इस सेरा में आप पहुचे आपको दिखाने कामरा के पीछे है पंकज मैं हुजी शाब देख रहे हो ललन टॉब